बहुत पुरानी बात है महातपा नाम के एक रिशी थे कठोर तपस्या से पाई दिव्य शक्ति पर उन्हें बहुत खमंड था एक बार जब रिशी गहन तपस्या में लीन बैठे थे तब रिशी से अन्जान एक बगुली ने बीट कर दी जो रिशी पर जागिरी रिशी का ध्यान भंग हुआ रिशी ने क्रोध से उपर देखा ए दुष्ट पगुलो तुमने मेरी तपस्या भंग की तुभारा ये दुश्साहस अब महा तपा को क्रोधित करने का परणाम तुम्हें भुगत ना होगा पेड़ पर बैठे दूसरे पक्षी भी ये घटना देखकर उड़ गए इस शक्ति प्रदर्शन के बाद अब महा तपा का क्रोध शान्त हो चुका था वो फिर से तपस्या में लीन हो गए अगली दिन रिशी महा तपा भिक्षा लेने के लिए जंगल के पास वाले गाउं की ओर चल दिये भिक्षान देहि भिक्षान देहि माता भिक्षा दे माता एक इस्त्री घर से बाहर आई और बोली प्रणाम रिशिवर मेरा नाम देवी है आप तनिक प्रतीक्षा करें मैं अभी घर के कामों में व्यस्त हूँ कुछ समय पश्चाथ मैं आपको अवश्य भोजन करवाऊंगी ये कहकर इस्त्री वापस घर में चली जाती है महातापा को किसी से ऐसे व्यवहार की आशा नहीं थी उन्हें ये अपना अपमान लगा वे मनी मन बहुत क्रोधित हो गए मूर्क स्त्री मूर्क हमें प्रसंद करके मन चाहा वरदान पासकती थी लेकिन इस स्त्री ने हमें पतीच्शा करने को कहा हमें इसे हमारी दिव शक्ति का पता नहीं अब ये अब ये हमारे क्रोध से नहीं बच्चकती हम यहीं खड़े रहकर इसकी पतीच्शा करते हैं देवी अपने घर का सारा काम निपटा कर वापस बहर आई लीजे रिशिवर भोजन कीजिए मोर्कस्त्री तुने हमें प्रतीख्शा करवाई तुझे हमारे तपोवल का कुछ अनुमान है तुझे पता है पता है तुझे कि हम कौन है मुनिवर महातपा आपको कौन नहीं जानता लीजे मैंने आपके जोले में भिक्षा डाल दी है रही बात आपकी शक्तिकी तो मुनिवर मैं कोई असाहाए जंगल की बगुली नहीं जिसे आप डरा सकें या भस्म कर सकें देवी और मुनिवर मैंने तो सुना है भिक्षुक बहुत कोमल हुदै के होते हैं किन्तु देवी ये घटना तो जंगल में हुई थी तुम्हें कैसे पता चला ये तो धर्मव्याद ही बता सकते हैं धर्मव्याद जी मुनिवर धर्मव्याद वो गाउं के बाजार में अपनी दुकान में मिलेंगे दुकान में? जी रिशिवर वो बहुत ही फले और कोमल हुदै हैं आप उनसे मिलकर अवश्य प्रसन्न होंगे हम अवश्य ही धर्मव्याद से मिलेंगे जी प्रणाम रिशिवर आयुश मतीभावर रिशी धर्मव्याद से मिलने गाउं के बाजार गए तो पता चला धर्मव्याद एक मांस पेशने वाला व्यापारी है क्या धर्मव्याद मांस विक्रेता और उसमें दिव्य शक्ति इसे कैसे पता चला कि हमने जंगल में बगलों को भस्म किया है धर्मव्याद से ही पूछते हैं अरे रिशी वर आप यहां बस एक जिग्यासा यहां खिंच लाई कहिए मुनिवर महातपा तुम हैं कैसे पता चला कि हम ही महातपा है मुनिवर मुझे तो ये भी पता है कि आपने अपनी क्रोध द्रिश्टी से दो बगलों को भस्म कर दिया था हरे समझ गया मुनिवर आपको देवी ने यहां भेजा है अब रिशी को एकाएक ये समझ आ गया कि पूरी इमानदारी और लगन से अपना काम करने वालों का सामाने ग्यान किसी एकांतवासी रिशी से ज़्यादा अच्छा होता है रिशी जान गय कि ऐसे करमशी लोगों को आसपास होने वाली घटनाओं का पूरा ज्यान होता है रिशी को करम और ज्यान का समझ आ गया ज्यान की शक्ती का अनुमान भी हो गया वे धर्मव्याद से बोले प्रणाम धर्मव्याद प्रणाम सच्चे तपस्वी तो तुम हो तुम क्या कहते हैं मुनिवर कहां मैं और कहां आप मैं सत्य कह रहा हूँ धर्मव्याद मैं स्वयम को दिव शक्ति का स्वामी समझता था लेकिन आज मैंने जाना तुम्हारे और देवी जैसे लोग ही वास्तविक सिद्ध के स्वामी हैं मुनिवर कर्म करने वाला सबसे बड़ा होता है कर्म श्रेष्ठ है कर्म योगी श्रेष्ठ है आज मुझे सच्चा ग्यान मिला कर्म ही तपस्या है धर्मव्याद कर्म योगी को चारों दिशाओं का ग्यान होता है और तुम ही हो, तुम ही हो मेरे सच्चे गुरु, मेरे सच्चे गुरु, प्रणाम गुरुवर, प्रणाम, प्रणाम इस तरह सच्चा ज्यान पाकर और घमंड त्याक कर, महतपामुनी वापस जंगल की ओर चले गए कर टाम दोड़ा वादाय कर दो विल्भु, तो अरणाम, भर चले यह तरह सेंगल, नही को और चले कर और तुम ही जए टनावे हो, तुम ही यह जए है वापस प्रणाम, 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 ऊक्रणाम की उंगल, प्रणाम प्रापस ए। कर दो कर दो कर दो